एलो आइन वेलकम तू मंदरी स्कार साइल आज हमने एक इनोवा में बहुत अच्छा आडियो अप्ग्रेड किया है कर समय का बजट बहुत ज्यादा नहीं था उनको मीरियम बजट में उस तो बहुत अच्छा चीज चाहिए था तो हम लोगों ने जो कस्छमर को रिकमेंट कि जिलता है यह जिए समस्थिंग फेंटस्टिक वह में दिखा रहो है हमने अच्छे ब्राइंट के वांपनेंट्स दोनों आगे बीचे इंस्टॉल किया है यह फ्राइमा रेंज है यह एंट्री लेवल या बीसी करेंट ऐसा नहीं बहुत सकते है अपन एकनोमिकल रेंज है सब्सक्राइब करने के लिए हम लोगों ने हर्ट का है इसका एमार्पी आरों नाइंटीन थाओजन वन नाइनटी के तरीब आता है यह जो है अंप्लिफायर बहुत कॉंप्रेक्ट है इससे सबसे मेन बेनेफिट क्या है जो स्पीकर का आरेमेस पावर है वो कंप्लीट एडिशनली इस कार में हम लोगों ने डैंपनिंग किया हुआ है डैंपनिंग से सबसे मेन जो बेनेफिट है जो भी वाइब्रेशन्स नैटलिंग नॉइस दोर पैनल से आता है स्कीकर का बेस रिस्पॉंस बहुत अच्छा आता है तो इसलिए हम लोग डैंपनिंग करते है सबसे मेन बात का बजाना चाहता हूँ अभी जो यह सेटप हम लोगों ने इंस्टाल किया है इसका जो आउटपूट एफ्लेक्ट है जो यह कॉस्ट में जब को चीज मिल रही है that is something extraordinary यह कॉस्ट में बड़े-बड़े ब्रैंड नहीं दे पाता है इसी कॉलिटी अपको में थोटा सा क्लिप सुनाता हूँ आप यह फोन जूज कीजिए जब आपको सुनेंगे उसे अपको मालूम बढ़े होगी क्या effect गाड़ी में आ रहा है जो stock speakers है या फिर दब कोई भी basic लेवल अपग्रेडेशन करते हो और जो कभी भी अच्छे ब्रैंड में अपग्रेडेशन करते हो तो उसमें डिफरेंस क्या होता है को में सुनाता हूँ अबी क्या है क्या है नहीं फ्रेंड इसमें हम लोगों ने कोई वूफर इंस्टॉल नहीं किया है ना अंडर सीट ना डिक्की कोई भी वूफर हम लोगों इंस्टॉल नहीं किया है तब भी अपने को इतना अच्छा effect मिल रहा है इसमें सिर्फ इसमें अच्छा नहीं करना है इसमें को जादा खरचा नहीं करना है इंके उनके लिए यह पर्फेक्ट सेट अप है सो किस बात का वेट कर रहे हो आजाओ घंडरीज कार स्टाइल मेरे से अच्छा डील ले लो इंस्टॉल करवा लो थैंके सो मच फ्रेंड्स